प्यारे दोस्तों नमस्ते, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बनाएंगे til ki chikki. बहुत ही आसानी से बन जाता है, बिल्कुल पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाता है। इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए इस मस्त सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करें और पास ही लगे बेल आइकन को प्रेस करके मुझे।
तो चलिए दोस्तों, मार्केट से भी बढ़िया चिक्की बनाएंगे, क्योंकि बढ़िया इसलिए क्योंकि होममेड चीज़ है तो बढ़िया ही बनेगी ना। और तिल खाएंगे सर्दियों में तो गर्माहट भी बने रहेगी और संक्रांति भी पास में आ गई है तो इसलिए हम बना रहे हैं til ki chikki. इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स एक कटोरी मैंने सफ़ेद वाले तिल लिए हैं और यहाँ पे काले वाले गुड़ लिए हैं। तो ये मेरा घर का गुड़ है तो मैंने इसी का इस्तेमाल किया। आप चाहो तो कोल्हापुरी गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या भी खजूर के भी गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हो वो आप ले सकते हैं। और सबसे पहला काम हमें यहाँ पे करना है, चकले पे और बेलन पे हमें थोड़ा सा घी या तेल लगा लेना है। उसके बाद गैस ऑन करना है, कढ़ाई चढ़ाना है, तिल इसमें ऐड करना है। बिल्कुल धीमी आंच पे इसे चलाते हुए भून लेना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो भूनने से क्या होगा ना, इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट इसका बढ़ जाता है। तो बिल्कुल धीमी आंच पे इसे भून लेना है। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए, लाइक करना आप भूल जाते हो। और यहाँ पे देखिए इस तरह से चलाते हुए पलटे से इसे भून लेना है। फ्रेंड्स तिल बहुत ही अच्छे रहते हैं सेहत के लिए, सर्दियों में तिल हमेशा खाना चाहिए, इससे शरीर में गर्माहट बनी रहती है। अब ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, इसे मैं दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ ठंडा होने के लिए। अब दूसरा काम ये करना है, उसी कढ़ाई में मैंने ये गुड़ डाल दिया है। अब आधा कटोरी से भी कम हमने यहाँ पे पानी ऐड किया है इसके अंदर। चम्मच से नापेंगे तो छः सात चम्मच ये पानी होगा और इसे ऐड कर देना है। अब यहाँ पे काम है कि कंटिन्यूस इसे चलाना है। तो चलिए आँच को हमें धीमा रखना है, ज़्यादा तेज़ आँच नहीं करना है वरना गुड़ हमारा जल जाएगा। तो जले हुए गुड़ से खुशबू बहुत बेकार आती है, इस बात का हमें ध्यान रखना है कि बहुत ही सावधानी से इसे हमें पकाना है। अब देखिए गुड़ में अच्छे से उबाल आ गई है, तो कैसे हम चेक करेंगे कि गुड़ हमारा पक के तैयार हो गया। तो यहाँ पे कटोरी में पानी लेना है और थोड़ा सा गुड़ हमें इसमें ऐड करना है। फिर हाथों की उंगलियों की मदद से चेक करना है ये सॉलिड हो रहा है कि नरम है। अगर ज़्यादा नरम रहेगा तो हमारा गुड़ तैयार नहीं है। और बिल्कुल ये इस तरह से देखिए क्रिस्टलाइज हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे गुड़ हमारा बन के तैयार हो गया है। ज़्यादा इसे देर तक नहीं रखना है, क्रिस्टल ज़्यादा बन जाएंगे तो चिक्की हमारी एकदम हार्ड बन के तैयार होगी। तो थोड़ा सॉफ्ट ही रहे तभी हमें इसमें तिल ऐड कर देना है। अब इस यहाँ पे काम हमें फटाफट करना है, कंटिन्यूस यहाँ पे हमें पलटे से इसे मिक्स करना है, हाथ को थोड़ा ढीला नहीं रखना है, फटाफट से इसे मिक्स करना है दोस्तों। ये देखिए तिल को अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस को हम यहाँ पे बंद कर देते हैं और फटाफट से चकले के पास चलते हैं।
और इसे हम चकले पे डाल देंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाएँगे til ki chikki या तिल की पापड़ी। फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से बनेगी, बच्चा बच्चा भी बना लेगा। तो ये देखिए, मैंने सारा मिश्रण इस चकले के ऊपर डाल दिया है और चकले पे तेल लगाना या घी लगाना आपको भूलना नहीं है। यहाँ पे मैंने एक चाकू भी ले लिया है, चाकू पे भी तेल लगा लीजिएगा। हालांकि मैंने चाकू पे तेल लगाना भूल गई थी, इसलिए चाकू पे थोड़ा ये चिपक सा गया है। अब ये चाकू की मदद से इसे थपथपा देना है और ये काम हमें बहुत ही फटाफट से करना है। बिल्कुल पाँच मिनट के अंदर ये तिल की चिक्की बनके तैयार हो जाती है। अब ये देखिए, इसे थपथपाने के बाद बेलन से थोड़ा इसे बेल लेना है, मतलब इसकी सतह पूरा इवनली कर लेना, एक सार हमें कर लेना है, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला रखना है, एक जैसा पूरा। यहाँ पे चकले पे मैंने इसे बेल लिया है फ्रेंड्स। अब चाकू की मदद से इस पे थोड़ा निशान लगा लेंगे, यानी कट लगा लेना है, ताकि इसी हिसाब से हमें ये चिक्की का शेप यानी आकार मिल जाए। जब हम इसे तोड़ेंगे ठंडा होने के बाद तो आसानी से टूट जाए। ये गर्मा गर्म ही हमें काम कर लेना है, बाद में ये टूटेगा नहीं। अब 10 मिनट के बाद देखिए कितने अच्छे से ये आ, हमारी चिक्की बनके तैयार हो गई। मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये आसानी से ही निकल गई थी, कितनी मस्त बनती है। मतलब जब आप इसे रिजल्ट आप देखते हो ना, मतलब बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब आप खुद से इसे बनाएंगे ना til ki chikki, बहुत ही अच्छा लगता है। मुझे बना के बहुत मज़ा आया था। आप भी इस चिक्की को ज़रूर ट्राई करिएगा, फटाफट से बन जाएगी और बच्चा बच्चा बना लेगा, मतलब इसे बनाने में मज़ा आ गया था। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और ये देखिए, मैंने प्लेट में आपको निकाल के दिखाती हूँ, फटाफट से टूट गई ना, मतलब हार्ड का तो कोई बात ही नहीं, एकदम मुंह में घुल जाने वाला ये चिक्की बन के तैयार होगी। और मेरे घर पे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं महीनों तक, लेकिन अगर बच गई तब। और मैं इस कंटेनर में इसे बंद करके रख दे रही हूँ, बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो हैप्पी संक्रांति दोस्त, मज़े करिए, खुश रहिए और Didi Ki Recipe देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।